आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंट वीडियो Solution पाओ डाउनलोड नाओ Good morning students, तो आज का मारा Question है एक washing machine है, जिसकी rating हमें दे रखी है rating मतलब power में हमें दे रखा है कि यह जो machine है, वो 300 watt power पे चलती है ठीक है, और एक दिन में एक घंटा यूज होती है और हमें दे रखा है कि एक unit की cost है 3 rupees ठीक है, 3 rupees तो हमें बताना है, find the cost of energy to operate the washing machine for the month of March तो देखो, मुझे इतनी power की washing machine चलानी है लेकिन कितने time के लिए चलानी है हर रोज एक घंटा चलानी है ठीक है, पर ऐसा unit में 1 hour लिखने का तरीका है 60 into 60 क्योंकि 60 minutes होते हैं और 60 seconds होते हैं तो एक दिन में इतनी देर तक चलेगा लेकिन question ने मुझे बोल रखा है कि मुझे मार्च के महीने के लिए चलानी है मार्च में होते हैं 31 days तो ये इतने time के लिए चलने वाला है इतने seconds तक वो चलेगी washing machine total समझ में आ गया, तो मुझे total energy निकालनी पड़ेगी, तो total energy होती है power into time तो power है मेरी 300 into, इनको multiply करो तो मेरा ही हो गया, 3600 into 31 इतना clear हो गया चलो, अब इसके बाद देखो energy मेरी निकल जाएगी इससे लेकिन मुझे unit में दे रखिये cost, unit का मतलब और one unit मेरी कितनी होती है, one unit is 3600 into 10 to the power 3 joules, इतनी energy होती है तो बस मुझे अपनी पास जो energy है उसको इस value से divide करते हैं, तो मुझे अपना answer किस में मिल जाएगा, units में मिल जाएगा 300 into 31 into 3600 upon 3600 into 10 to the power 3 समझ में आ गया, अब इनको divide कर दूँगा, तो मुझे answer मिलेगा units में ठीक है, इतने units हैं तो यहां से यह चीज़े होगे, cancel out तो यहां पर बच क्या रहा है E is equal to, multiply कर दो तो यह हो गया 3, 29, 93 हो गया यह ठीक है, और 2 zeros into 20 power minus 3, which makes it simply 9.3 units तो इतने units की electricity मैंने total use कर लिया है, अब तो question simple है, एक unit use करने के लिए 3 रुपे मुझे pay करने पड़ेंगे तो total cost मेरे पास simply कितना हो जाएगा 9.3 units into 3 रुपीज मेरा answer simply आ गया कितना 27.9 रुपीज तो I hope यह question अब सबको समझ में आ गया होगा और इसका solution हमने कैसे किया, वो भी clear हो गया होगा, ओक Classics to 12 से लेके नीट IIT जे ही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलूट करें डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर